नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है टेकनाउ के लेटेस्ट एपिसोड में। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं एलजी के बारे में। एक के बाद एक लगातार नए नए फ़ोन लॉन्च करता जा रहा है एलजी, और बजट फ़ोन की अगर बात करें तो एलजी काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया है। इसकी वजह दो है, एक तो सस्ता फ़ोन आता है, बेहतरीन आता है, एलजी की ब्रांडिंग मिलती है देखने में, और साथ ही साथ कहीं ना कहीं मेड इन चाइना का टैग नहीं होता है, तो ये चीज़ अच्छी हो जाती है थोड़ी कहीं ना कहीं फ़ोन के मामले में। तो यहाँ पर अभी एक फ़ोन के बारे में और लीक पकड़ में आया है, ऑनलाइन काफ़ी ज़्यादा इसके चर्चे हो रहे हैं। उसका नाम रहता है एलजी की तरफ से आने वाला W31। तो क्या खास रहेगा इस फोन के बारे में, क्या फीचर्स रहेंगे, क्या आपको लेना चाहिए या नहीं, क्या कीमत होने वाली है, सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। लेकिन उसे दिखाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर LG W31 की बात चल रही है, तो सबसे पहले बात करेंगे कि क्या क्या लीक पकड़ में आए हैं, क्योंकि कंपनी की तरफ से अभी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं करी गई है। जानकारी थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर जो मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे र्यूमर्स हैं इस फोन को लेकर। सबसे पहले गूगल प्ले कंसोल पर इसका जो है लिस्टिंग हुई है, जहाँ पर कहीं ना कहीं ये चीज़ देखी जा रही है कि ये फ़ोन आ सकता है। हालांकि कंपनी की कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट इसको लेकर नहीं है। यहाँ पर जो प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है वो रहते हैं आपका हीलियो की तरफ से P22, यानी कि एक एवरेज फोन रहेगा और कीमत भी लगभग यहीं से क्लियर हो जाती है कि बहुत हायर रेंज ये फोन नहीं है। आ, साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको चार जीबी की रैम देखने को मिल जाती है, और मुझे ऐसा लगता है ये तीन जीबी की रैम में भी अवेलेबल होगा, क्योंकि एलजी बजट पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखता है तो कम से कम कीमत रखने की कोशिश करता है। तो ऐसे में मुझे लगता है कि तीन जीबी रैम के साथ भी मार्केट में दिखाई देगा। वही दोस्तों अगर हम बात करें एंड्रॉइड टेन के साथ इसका वो रहेगा, एच डी प्लस की डिस्प्ले दे, देखने को मिल जाएगी। साथ ही इसकी एक छोटी सी फोटो भी वायरल हो रही है इंटरनेट पर, जिसे कि आप जाकर देख सकते हैं। तो वहां पर दे रखा है कि इसके डिजाइन का पता चलता है, कैसी यहां पर इसकी डिजाइन होने वाली है, ये सारी कुछ इंफॉर्मेशन आप देख सकते हैं। ऊपर की तरफ आपको नॉच देखने को मिल जाएगी, नीचे की तरफ आपको हल्के से बेजल्स भी दे रखे गए हैं। बाकी तो जब आएगा अनबॉक्सिंग होगी तब पता चलेगा, लेकिन काफी सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पहले ही लीक हो जाती है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर रहती हैं। तो LG W30 पहले लॉन्च हुआ था, W30 Pro launch हुआ था, और काफी ज्यादा लोगों ने उसे पसंद भी किया था, क्योंकि ये एक नॉन चाइनीज ब्रांड हो जाती है। तो कहीं ना कहीं ये फोन भी खास होने वाला है आगे आने वाले समय में। कैमरा की अगर बात करी जाए तो दोस्तों इसमें आपको ट्रिपल कैमरा देखने को मिल सकता है, जहां पर आपका प्राइमरी कैमरा थर्टीन मेगापिक्सल का होगा, साथ में आपके other camera twelve megapixel plus two megapixel के रहेंगे। तो ये भी एक जानकारी रहती है। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है सेल्फी के लिए। तो ये सारी इंफॉर्मेशन निकल के आती है, और चार हज़ार एम एच की बैटरी भी होने वाली है। फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट इस फोन में आपको नहीं दे रखे गए हैं। हालांकि अभी मैं इसमें कुछ भी अपना राय नहीं डालना चाहूंगा कि क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, क्योंकि काफ़ी सारे लीक्स ही हैं यहाँ पर इस फोन को लेकर। लेकिन मुझे ऐसा लगता है बजट में रहकर ये एक बेहतरीन ऑप्शन रहेगा, क्योंकि यहाँ पर दो चीज़ें काफ़ी खास लग रही हैं। एक तो इसका सेल्फी कैमरा मुझे थोड़ा सा पसंद आ रहा है, और साथ ही साथ बैटरी भी यहाँ पर आपको अच्छी दे रखी गई है। तो अगर आप ये आपका बजट दस हज़ार के आसपास होगा, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है इसकी कीमत दस हज़ार से कम ही होनी चाहिए, तो एक ये बेहतरीन ऑप्शन आपके लिए रहेगा। कब लॉन्च होगा, क्या होगा, ये तो कुछ कहना मुश्किल है। क्या इस सेल में देखने को मिल पाएगा, ये भी कहना मुश्किल है, लेकिन बहुत जल्द मार्केट में होगा ये तो एकदम बात तय रहती है। तो देखेंगे कि क्या होगा, अनबॉक्स करेंगे और बात करेंगे इस फोन के बारे में, तब डिटेल से कैमरा टेस्ट वगैरह भी हो सकेगा तो कर देंगे। लेकिन फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं आपको कुछ बेहतरीन वीडियोस के साथ। फिलहाल चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।